कि नोश्का दोस्तों मेरा नाम श्वेता है और आप देखने शुरू कर चुके हैं एमचेक शाओर गेंद का वीडियो टुटोरियल आज का वीडियो एक फुली एजुकेशनल वीडियो है जिसमें हम स्टॉक मार्केट के बारे में बेसिक नॉलिज प्रोवाइड करेंगे जो वीडियो बेगनर्स के लिए जानना बहुत ज़रूरिया तो दोस्तों कि आप जानना चाहते हैं कि शेयर स्टाक मार्केट क्या है आई इस टॉक मार्केट के बारे में कुछ बुनियादी घ्यान प्राप्त करें और इसके साथ पैसे कमाई इस दुनिया में पैसे कमाना कौन नहीं चाहता पैसा हर इंसान के जरुरत को पूरा करने के लिए जरूरी है अगर आपके पास पैसा है तो हम अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं और पैसे के बिना हमारा सपना सपना ही बन कर रह जाता है इसलिए आज की दुनिया में सभी लोग पैसे को जादा एहमियत देते ह क्योंकि पैसा है तभी आपके पास इज़त, दौलत, घर, रिष्टेदार दोस्त ये सब कुछ है दुनिया में पैसे कमाने के बहुत से जरीय है कुछ लोग जॉब करके पैसे कमाते हैं तो कुछ लोग व्यापार यानि बिजनस करके पैसा कमाते हैं और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपने पैसे को क्लेवरली इन्वेस्ट करके डेर सारे पैसे कमाते हैं कुछ लोग तो अपने पैसे FD यानि फिक्स डिपोजिट में डाल देते हैं जहां 6-8% की yearly return मिल जाती है वहीं कुछ लोग mutual fund ले लेते हैं जहां 12-15% साल की return मिलने के chances होते हैं और जो तीसरी जगह है वो है share market यानि share बजार share बजार के बारे में सभी ने सुना होगा मगर वहाँ क्या होता है इसका ग्यान अभी सभी को नहीं है इसलिए आज में आपको share market क्या होता है और basic knowledge of share market के बारे में बताने जा रही हूँ share market और stock market एक ऐसा market है जहां बहुत सी companies के share खरीदे और बेचे जाते हैं यह एक ऐसी जगह है जहां कुछ लोग या तो बहुत पैसा कमा लेते हैं या आपने सारे पैसे गवा देते हैं किसी company का share खरीदने का मतलब है उस company में हिस्सेदार बन जाना आप जितने पैसे लगाएंगे उसी के हिसाब से कुछ प्रतिशत के मालिक आप उस company के हो जाते हैं जिसका मतलब यह है कि अगर company को भविशे में मुनाफ़ा होगा तो आपके लगाए हुए पैसे से दुगना पैसा आपको मिलेगा अगर घाटा हुआ तो आपको एक पैसा भी नहीं मिलेगा यानि आपको पूरी तरह से नुकसान होगा जिस तरह share market में पैसा बनाना आसान है ठीक उसी तरह यहाँ पैसा गवाना भी उतना ही आसान है क्योंकि stock market में उतार चड़ाव होते रहते हैं आपको थोड़ा बहुत idea मिल गया होगा कि share market क्या है चलिए अब जान लेते हैं कि stock market में investment कैसे start करनी है stock market में investment करने से पहले आपके पास demate account होना बहुत ज़रूरी है यह उसी तरह का account होता है जैसे कि आपका bank account होता है फर्क बस इतना होता है कि bank account में आपके पैसे safe रखे जाते हैं और इस account में आपके खरीदे गई shares को safe रखा जाता है अब demate account खोलने के लिए आपको broker की ज़रूरत पढ़ती है broker exchange और investor के बीच का दलाल होता है जो हमारी खरीदारी और बिकवाली में हमारी मदद करता है हर एक transaction के बदले में broker हमसे brokerage लेता है अब broker का चुनाव करते वक्त यह ज़रूर सुनिश्चित कर लें कि कहीं broker पर transaction ज़्यादा brokerage तो चार्ज नहीं कर रहा है आज कल काफी सारे discount broker अवेलेबल हैं जो काफी कम brokerage लेकर भी ट्रेडिंग करवाते हैं उन में से angel broking 0-10 allies blue प्रमुक हैं और भी काफी सारे हैं आप Google पर जाकर उनके बारे में जानकारी लेते हैं और अच्छे से broker के पास अपना डीमेट अकाउंट उपन करवा सकते हैं आज के इस वीडियो को ही विराम देती हूं आशा करती हूं आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी कल के वीडियो में हम शेयर मार्केट के बारे में जानेंगे कि कौन-कौन सी मार्केट अवेलेबल हैं और उनमें किस तरह से ट्रेडिंग अपॉर्चनिटीज अवेलेबल हैं जो वी और्स हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और जो सब्सक्राइब रहे हैं वो लाइक कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा मिलती हूं आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए बाइ बाई बाई टेक केर एपी ट्रेदिंग